कॉंड साथ्यक्षिनाई मालिगार्जुन खारगे चुमतले एट्व एए सिसी आस्थानता तरन्यट पसमधी चेर्मान खारगे क्या विजे पत्रम कैमारी सोनिय गांधी राहूल गांधी तोड़िंगे नेदा कल चड़ंगिल पंगड कुलूंड़ सोनिय गांधी समसार की गयाना तल समया सम्रेश्च्ट रेकिए आप सबके प्रती अभार व्यक्त करते हूं मैं बहुत प्रसान हूं साथ कहूं तो बड़ी राखत महसूस कर रहे हूं सबसे अधिक संतोष इस बात का है कि अपने अपने दिवेक से जिने अध्यक्ष चुना है वे एक अनुबही नेता है धर्ती से जुड़े हुए नेता है एक साधारन कार्यकरता के रूप में काम करते हुए अपनी निश्टा से अपनी महेन से अपनी लगन से और अपनी समर्पन से इस उचाई तक पहुचे हैं मुझे पूरा विश्वास है कि उनसे पूरी पार्थी को एक प्रेवना मिलेगी एक संदेश मिलेगा और उनके नित्रित्व में कांग्रेस लगतार मजबूत होगी मैंने अभी अभी कहा कि मैं रहत महसूस कर रही हूँ मैं इसे इस पाष्ट करना चाहती हूँ रहत इसलिए कि आपने इतने बश्शों तक मुझे जो प्यार और सम्मान दिया है यह मेरे लिए इस तरह से गौरत की बात है कि उसका ऐसा मुझे अपनी जीवन की आखिरी सास तक रहेगा लेकिन यह सम्मान एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी बीठी मुझसे अपनी शम्ता और योग्यता के अनुसार चितना बन परा उतना किया आज मैं इस दैत्र से मुक्त हो जाओंगी यह भार मेरे सीर से उतर जाएगा इसलिए स्वबाविक रूप से मुझे राहत का एचास हो रहा मैं अब सबको भी दिल से धन्यवाद देती हूँ कि आपने हमेशा अपना सैयोग और समार्तन मुझे दिया है अज यह जिम्मेदारी कर्गेजी के उपर आ गई है परिवार्तन संसार का नियम है यह परिवार्तन जीवन के हर छेत्र में होता रहा है और होता रहेगा ठीक उसी तरह से जिस तरह से जीवन के हर छेत्र में नए नए चुनोत्या आती रहती है आज हमारी पार्तिक के सामने भी बहुत सारी चुनोत्या है सबसे बड़ी चुनौती यह है कि आज देश के सामने लोग तंत्रिक मूलियों के लिए जैसा संकत पैदा हुआ है उसका मुकाबला हम सफलता पूरवक कैसे करें आपने जिस तरहे लोग तंत्रिक तरीके से कांग्रेस अध्यक्ष के चुनार में अपना नया अध्यक्ष चुना है मुझे विश्वास है कि उसी तरह पार्टी के सभी कर्यकरता और नेता आपस में मिल जुलकर एक ऐसी शक्ती बनेंगे जो हमारे महान देश के सामने उपस्टित समस्याव का सफलता पूरवक सामना कर सकें कांग्रेस के सामने पहले भी बड़े बड़े संकत आये हैं लेकिन पार्टी ने सभी हार कभी हार नहीं माने हमें अब भी पूरे संकल्प के साथ पूरी मजबूती के साथ पूरी एक तक के साथ आगे बढ़ना है और सफल होना है आज इस विशेश अफसर पर मैं बस यहीं चंद शब्द कहना चाहती थी अंत में मैं सबको अपने लगतार सयोग के लिए एक बार फिर धन्यवाद देती हूँ और इस अफसर पर पार्टी के चुनाव प्रणिकारन के अध्यक्ष मिश्टी जी को भी खासतोर से धन्यवाद देती हूँ कि उन्होंने और उनके सयोगियों ने पार्टी के यह चुनाव बहुत अच्छी थर संपन कराये है मैं मलीकारजुन ठार्गे जी का नए अध्यक्ष के रूप में स्वादत करते हुए अपनी बात समक करती है धन्यवाद जैहिंग अधिन अम्मेंटो प्रसंदेशन कॉंगर्स प्रसंदेशन मलीकारजुन ठार्गे जी बिल प्रसंदे ममंटो क्रेशन प्रसंदेशना झी समधिय अंपिकर्स ओनी जी फिल बेस प्रसंदेश बिल करती हुए क्राम और्धन चन्देश पासे जी बेस्तर नर्टेशन निए निएरी दो दो प्रसंदेशन अखि अँचि जी दो झाल झाल आधर में सोन्या गांदी जी श्री राहूल गांदी जी के वेणुगोपाल जी मदुसादन मिस्त्री जी सबा में मौजूद हमारे नेतागन और कांग्रेस पार्टी के मेरे सातियों और मेडिया के मेरे मित्रों आज मेरे लिए बहुती भावुक्षन है आज एक वर्कर मजदूर का बेटा एक सामान में कारे करता को भारती राश्टी कॉंग्रेस का अध्यक्ष चुनकर ये सम्मान देने के लिए आप सब का हार्दी आभार और धन्यवाद देता हूँ जो यात्रा मैने 1969 में ब्लाग कॉंग्रेस कमीटी के अध्यक्ष के रूप में शुरू की थी उसे आपने आज इस मुकाम पर मुझे पहुँचाया है जिस महान राजनीतिक दलका नेत्रत्म महत्मा गांधी जी पंडिजवरलाल नेरु जी सुभाष्चन्र वोस जी सरदार पटेल जी मौलाना आजाज जी बाबु जग्जिवन राम जी इंद्रा गांधी जी और राजु गांधी जी ने किया हो उस जम्यवारी को समभलना मेरे लिए सोभग और गवरों की बात है तक्रम बेट करने जो इस देश के समिदान को बनाने में अपनी आधुनिक भारत को निर्माण कांग्रेस पार्टी का जो बेमिसाल योगदान है मैं समझूंगा इसको रक्षा करना हमारा सब का फर्ज है इसके लिए लड़ना हम सब को तैयार होना चाहिए कांग्रेस के सभी पुराने अध्यक्षों को याद करते हुए मैं आप सब को भरोसा दिलाता हूँ कि अपनी महनत से अपने अनुभोव से जो कुछ भी संभो होगा मैं करूंगा लेकिन आप सब को भी मेरे साथ पूरी ताकत के साथ लगन के साथ ठैरना होगा यही मेरा अपील है आज इस अउसर पर कॉंग्रेस के करडो कारिकरता की तरफ से स्रीमती सोन्या गांधी जिक के पहुमुल्य योगदान के प्रती रदे से आदर, सम्मान और आभार वेक्ष करना चाहूंगा मुझे याद आता है 15 जनवरी 1998 का दिन जब बेंगलूर के नाशनल हाई स्कूल मैदान में आपने अपनी पहली जनसबा में कहा था कि मैं करना तक से राजनीती की दिक्षा ले रही हूं तब से आपने राज दिन निश्च्वार्थ मेहनत कर कांग्रेस को संभाला है सोन्या जी हमेशे सचाई के रहा पर चलती रही सिर्फ सत्ता के लिए राजनीती करने मालों के इस दौर में जाक की जो मिसाल उन्होंने काइम की है उसका कोई दूसरा उदान मिलना मुश्किल है उनके नेत्रोत में ही दो बार यूपिये की सरकार बने तब आम लोकों के हित में एक से एक शांदार काम हुए मन्रेगा, Food Security Act, Right to Information, Right to Land Acquisition, Right to Forest Rights जैसे कितने ही कानून आपने बनाया जो सोनिया और डाक्टर मनमोन सिंग जी के नेत्रोत वाली सरकार की बहुत बड़ी उपलब्दी है उदाइपूर के नाव संकल्प चिंतन सिभीर में पार्टी को आगे लाने का जो ब्ल्यूप्रिंट सोनिया जी के नित्रोत में तैयार हुआ था उसके लागू करने की जिम्मेदारी अब हम सब पर है मैं जानता हूँ कि ये दोर मुश्किल है हम सब जानते हैं कि जैसे लोगतंतर की स्थापना कांग्रेश ने की थी उसको बदलने की कोशी आज हो रही है किसने सोचा होगा कि देश में कभी ऐसी राजनीती का दोर भी आएगा जिसमें जूट का बोल बाला होगा और सत्ता में बैटे हुकुमरान लोगतंतर को कमजोर करने में जुटे होंगे लेकिन मैं ये भी जानता हूँ कि जुट फरेब और नफरत का ये तंत्र हम तोर कर रहेंगे कॉंग्रेश की विचारदारा भारत के समिदान की विचारदारा है और करडो देशवासी उसमें दिल से एकीन करते हैं ऐसे बहुत से लोग कांग्रेश पार्टी के साथ फार्मली जुड़े हुए नहीं है लेकिन वो लोगतंतर को बचाना चाहते हैं कांग्रेश अद्यक्ष के नाते मैं उनसे कहना चाहता हूँ कि आए हम साथ चले मैं उन्हें एकीन दिलाता हूँ कि ये देश का सब देश के सब के लिए और कांग्रेश की सब की भलाई इसी में है कांग्रेश पार्टी 137 वर्षों से लोगों की जीवन का हिस्सा है हमारे अच्छे काम के बावजूद हमारे नेताओं के त्याक के बावजूद मद्दाता हमसे कुछ रूट गए है मैं राभूल गांधी जी की आभार मानता हूँ जिनों ने इस बात को समझा और हर मुश्किल को डरकिनार करते हुए वो भारत जोड़ो यात्रा पर निकल पड़े हैं वो लोगों से मिल रहे हैं उनसे सिधे समवाद कर रहे हैं उनके दुक और दर्द को सुनकर वो हर लोगों से मिल रहे हैं चाहे हो एज्जी ओज हो इंटलेक्शुल्स हो जर्रेलिस्ट हो किसान हो मजदूर हो बच्चे हो सभी के साथ रास्ते पे मिलते हैं उनके पूछते हैं फिर जब इंटरवल होता है उस वक्त उनसे सौमाद भी करते हैं यह बहुत बड़ा अचिवमेंट हमारे पार्टी के लिए है और यही बड़ी देन हमारे लिए है खासकर मेरे लिए है कन्या कुमार इसे कश्मी कि इस भारत जोड़े आत्रों में हर रोज लाखों लोग जुड रहे हैं देश में एक नई उर्जा पैदा हो रही है इस उर्जा को हम वर्त नहीं जाने देंगे कांग्रेस अद्यक्ष के रूप में यह मेरा दायित तो है इस दायित को पूरा करने में मुझे आपका साथ चाहिए और मैं आपके साथ काम करने के लिए इस पिशे में तैयार हूँ मैं नीचे से काम करते हूए आया हूँ एक प्राइबरी मेंबर्स ब्लाग कॉंग्रेस कमीटी काम करते करते इस पार्टी को जुड़ा हूँ और आपके बीच इस पर पर आकर आज पहुंचा हूँ मैंने खुद हर रवस मुश्किल का सामना किया जिसका सामना आम खारे करता और पार्टी के नेता करते हैं पार्टी में काम करते हूए जो चुनेतिया आती है जो उतार चड़ाव आते हैं जो आशा और निराशे से आप गुजरते हैं मैं उनसे वाकिफ हूँ इसलिए मैं विश्वास के साथ आप से कहना चाहता हूँ कि हम साथ मिलकर हर चुनोदी का सामना करेंगे आईए हम कॉंग्रेस की उस विचारधारा को लोगों में लेकर चले जिसे राहुल जी ने अपने कारिकाल में एक नई धार दी है हम जानते हैं कि इस देश में करड़ो यवाँ जो भारत को धर्म, जाती, जंडर के बटवारे से उपर देखना चाहते हैं जो भारत में शान्ती चाहते हैं, रोधगार चाहते हैं, विकास चाहते हैं, वैद्नियानिक सोच चाहते हैं, लोगतंत्र चाहते हैं, ये युवा ही देश की और कॉंग्रेस की उमीद है। उदैपूर नौसंकल्प सिवीर में हमने तई किया था कि युवाओं को पार्टी में आगे बढ़ाये जाएगा। संगटन में 50 साल से कम उमर के लोगों के लिए रिजर्व रहेगी। युवाओं की इस उमीद को पुरा किया जाएगा आप सभी के कॉपरेशन से। साथ ही उदैपूर में हमने तई किया था कि कांग्रेश के कारेकरताओं को ससक्त किया जाएगा। ब्लॉक, जिला, राज और राश्ची स्तर पर सभी और्गनाइजेशनल वेकेंसी भर दी जाएगी। ये होके रहेगा। उदैपूर डिक्लेरेशन मैं पार्टी के निर्णे जो लिया है कि उस चुनाओं के तैयारियों के लिए भी पब्लिक इंसाइट डिपार्टमेंट और ए आइसी सी एलेक्शन मैनेजमेंट डिपार्टमेंट बनाये जाएंगे। कि आज के समय की एक बड़ी जरूरत है इसी लिए इने हम तुरंत स्तापित करेंगे। सभी राज्जों में जल्दी पॉलिटिकल अफेर्स कमिटी बनेगी। कॉंग्रेस प्रेसिदेंट की मदद से सोशल जस्टिस अडवाईजरी कमिटी और स्सी एस्सी ओबीसी वर्गों के लिए लीडर्शिप मिशन भी हमें कुछ ही दिनों में बनाना होगा। हमें हुदाइपूर में संकल्प लिया था कि देश में मौझुदा सरकार की अराजकता को मूँ तोड जवाब देंगे। बीजेपी आरेसेस का सपना है कि ये देश विपक्ष मुक्त हो। वो लोग निवी इंडिया की बहुत बात करते हैं। पर ये कैसा निवी इंडिया है जिसमें इवाओं को रोजगार नहीं मिल रहा है। जिसमें महिलाओं पर अत्याचार बढ़ता जा रहा है और अत्याचरियों को सम्मान होते जा रहा है। ये कैसा निवी इंडिया है जहां जनता मंगाई से तराई तराई कर रहे हैं। लेकिन सरकार आखे बंद करके बैटी हुई है भारत की जनता की कमाई और मैनत से बने हुए सारे पब्लिक सेक्टर्स एरपोर्ट, सडक, रेल, बैंग, सबी कुछ सरकार बेच रही है अपने चन्द मित्रों के जेब में वो डाल रही है इस निव इंडिया में भूक मरी बढ़ रही है प्रोदूशन बढ़ रहा है सिक्षा मंगी हो गई है लेकिन रुपए लुड़क रहा है यहां सरकार सो रही है लेकिन ED, Income Tax, CBI दमन के लिए 2400 घंटे काम कर रहे है उनके इस इंडिया में दलित, आदिवासी, अलपसंक्याक, सोशित समाच के लोकों को अफमानित किया जाता है उनके मुखे चीने जा रहे है और आज के दिन इसी नू इंडिया में जूट को सच और सच को जूट बनाया जा रहा है यहां गोडसे को देशवक्त बोलते हैं और महात्मा गांदी जी को देश दोही बोलते हैं यहां बावा साहिब के समिधान को बदल कर संग के समिधान को लाने की कोशिश हो रही है इसी नू इंडिया को बनाने के लिए वो कांग्रेस मुक्त भारत चाहते हैं क्योंकि कांग्रेस के रहते ऐसा हो नहीं सकता ऐसा हम होने नहीं देंगे और इसको लड़ते रहें आज मैं खास कर इस मोके पर हमारी पार्टी के नए चुनेगे नौ हजार से भी ज़्यादा डेलिगेट्स पी-सी-सी डेलिगेट्स को बहुत बदाई देता हूं और उन से कहना चाहता हूं कि आप हमारी पार्टी के आदार हो आप जमीन से जुड़े हुए हो और जमीन से खरीब हो इसलिए ये कहना गलत नहीं होगा कि आप हमारे कौंगरेस संगटन के आँख और कान हो आप अपने अपने ब्लॉक में हमारे पार्टी के छे करोड प्रात्मिक सदश्चों के सुख दुख के साती हो हमारा एक आम कार्यकरता जब मजबूत होता है तभी हमारा केंद्री संगटन मजबूत बनता है today i want to call upon my congress family to come together to carry the message of Bharat Jodu Yatra to every nook and corner of the country the message of economic equality, safeguarding constitutional values, communal harmony ब deform mandates next S to the youth of India Let Us tell the people of India The Congress with them in their struggles and aspirations Tell them that we are going to be their sait We will work for India that was envisioned by forefathers who gave their blood and sweat for this great nation. Lastly, I would like to thank the Chairman of the Central Election Committee, Authority and its members, the Congress Party and this team, providing once again the Congress is the only party that truly has internal democracy and that has been proved in this election very impartially conducted by the Chairman of the Authority. I once again congratulate him. I also would like to thank CWC members, PCC presidents, CLP leaders and all organizational wings for their support and cooperation that they extended for conducting this election smoothly. In the end, I would like to once again thank our PCC delegates and I want to tell them that you are the foundation of our party. As President, it will be my utmost duty to look after our workers. Together, we will build an India that will be enlightened, empowered and equal for every citizen. इस देश में समिदान की रक्षा होगी, सबके सम्मान अधिकार की और अवसर की रक्षा होगी, लोकों में नफरत फैलाने वालों को हम हरा के रहेंगे, जनता की आवाज बनेंगे, मैंगाई, बेरोजगारी, भुक्मरी से लड़ना होगा, भारत वाजियों के भविष्ट की रक्षा करनी होगी, आने वाले समय में हिमाचल, गुजरात और अन्य राज़ों में चुनाओं होने हैं, जनता इन राज़ों में बद्राओं चाहती है, हमें मजबूती से इन में अपनी पार्टी का प्रदर्शन करना होगा, आप सभी का सहकार और सभी की महिनत उसमें लगना चाहिए, तभी हम उसमें ये श्पाइएंगे, हम महात्मा गांदी के सिपाई हैं, हम किसी से डरते नहीं, और जब कांग्रेस कारिकरता अपने अंदर के डर को निकाल देगा, तो बड़े से बड़ा सामराज भी भुटने टेक देगा, तो इसलिए मुझे एक बार जागाता है, राखुल जिर जब लोग सभा में थे, एक शब्द हमेशा कहा करते थे, जो भी मुश्किले हम को आएंगे, इसको डरना नहीं, उनका वरड़ी था डरो मत, और वोई डरो मत का स्लोगन हम आगे लेकी चलीए, मैं देश के युवाओं से कहना चाहता हूँ, कि जो लड़ाई कॉंग्रेस लड़ रही है, वो सिर्फ हमारी नहीं है, हमारे लिए नहीं है, हमारे पार्टी के लिए नहीं है, यह आपके भविश्की लड़ाई है, जिसे हम सब मिलकर लड़ेंगे, और जीतेंगे, और एसे स्विस में हासिल करेंगे, इतना कहिते हुए, मेरे चार शब्द को समार्ट करता हूँ, जाई इन, जाई कॉंग्रेस, अजिद्योकार शब्र सकते से सट्व सकते सर्मारे, जाई कर लुए, करगे जी और माडम और अधर सेनियर लिडर्स फिल गो तो आएच्छी ऑपिस अपिसली करगे जी विल सित इन इस प्रसिदेंस पूम नव नव नश अन्ड़ अन्ड़ जने गने मने अधिनायक जया है भारत भागे विश्टाइब है पंजाब सिंद गुजिरात मराधाद राविडे उतकल बंग विंद ही माशल यमुना गंग उचल जल दितरंग तब शुब नामे जागे तब शुब आशिश मागे गाहे तब जयो गाथा जने जने मंगली नायती जया है भारत भागे विधाता जाया ही जाया ही जाया ही जाया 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 ही केंद्र सर्कान्डे जनविरु धन्नायंगल किरदे पोराडान उरु मिच्छनिल कनम नाहुवनमं चेएदुगुंड कॉंडसेंडे पुदिया दिक्षन ऐच्छोम लेटेट्टा मलिगार्जुन गार्गे इदाउत्यम तन्ने एल्पिच्छदिल एरे संदोशमन अधिहम सदसिनाभी संबोधना चेएदुगुंड परण्यू शक्तमाय करंगलल आन इनकोंडसेंडे पावियन्द सोनिया गांधियम गार्गे स्वागतं चेएदुगुंड परहिगे उन्डाई